एक ऐसी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जिनके हैं 25 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स, भारत में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली फीमेल यूट्यूबर, बचपन में देखे थे कई बड़े सपने, बनना चाहती थी एयर होस्टेस, पिता की मौत के बाद टूट गए सारे ख्वाब, बनाई एक नई दुनिया और नई पहचान। दोस्तों, neetu bisht आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। सोशल मीडिया पर उनके करोड़ों फॉलोअर्स हैं, लेकिन उनका यहाँ तक का सफर बिल्कुल भी आसान नहीं रहा है। उन्होंने अपने जीवन में कई समस्याओं का भी सामना किया है। उन्हें सच्चा प्यार भी मिला, लेकिन शादी के बाद घर में कलेश शुरू हो गए, जिसने पूरी दुनिया का ध्यान खींचा। आखिर कैसे neetu bisht ने बनाई लोगों के दिलों में जगह और क्यों होती हैं उनके घर में कलेश, बताएंगे उनकी कहानी शुरू से आखिर तक। बस आप बने रहे अंत तक हमारे साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट लगातार मिलते रहें। neetu bisht एक मशहूर मॉडल, इन्फ्लुएंसर, यूट्यूबर, ट्रैवलर और कंटेंट क्रिएटर है। उनकी कहानी की शुरुआत 16 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे से शुरू होती है। नई दिल्ली में प्रताप सिंह बिष्ट और मोहिनी बिष्ट के घर पर नीतू सिंह का जन्म होता है। मूल रूप से उनका परिवार Uttarakhand के चौखुटिया से बिलोंग करता है। नीतू का पूरा बचपन दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में ही व्यतीत हुआ है, क्योंकि उनके पिता प्रेसिडेंट हाउस में ही नौकरी किया करते थे। नीतू ने अपने स्कूल की पढ़ाई भी राष्ट्रपति भवन में बने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सर्वोदय विद्यालय से पूरी की थी। नीतू बचपन में बहुत शरारती थी, जिस कारण उन्हें अक्सर मां से डांट भी खानी पड़ती थी। लेकिन नीतू के पिता ने उन्हें कभी कुछ नहीं कहा। वो हमेशा ही पापा की लाडली रही थी। जब नीतू 11 साल की थी तो उनके ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। उनके पिता का अचानक निधन हो गया, जिसके बाद पूरे घर की जिम्मेदारी उनके मां पर आ गई। नीतू के 3 और भाई बहन भी है। चारों बच्चों की परवरिश उनकी मां ने ही की। नीतू ने अपने स्कूल की पढ़ाई तक कभी राष्ट्रपति भवन के बाहर की दुनिया नहीं देखी थी। उनके पिता की मौत के बाद रिश्तेदारों से भी उनके परिवार को कोई मदद नहीं मिली। 12वीं क्लास पूरी करने के बाद नीतू ने कॉलेज जाने की बजाय नौकरी करने का फैसला किया, जिससे वो अपनी मां को सपोर्ट कर पाए। केवल 17 साल की उम्र में नीतू ने नौकरी की तलाश शुरू कर दी और अपनी पहली नौकरी उन्होंने एक कॉल सेंटर में की। यहाँ नीतू ने सिर्फ एक महीने तक काम किया था और एक महीने की सैलरी से नीतू ने नया मोबाइल खरीदा था। हालांकि बाद में नीतू को इस, इसका पछतावा हुआ कि एक फोन के लिए उन्होंने अपनी सारी सैलरी खर्च कर दी। नीतू ने इसके बाद event management कंपनी के साथ काम करना शुरू किया, जहां उन्हें मजा भी आया। करीब 2 सालों तक उन्होंने event management का काम संभाला। नीतू जैसे जैसे बड़ी हो रही थी, उनकी पर्सनैलिटी में भी निखार आ रहा था। अब वो काफी अट्रैक्टिव दिखने लगी थी। कुछ लोगों ने उन्हें मॉडलिंग ट्राई करने की सलाह दी और नीतू इसके लिए राजी भी हो गई। neetu bisht ने बताया कि वह बचपन में एयर होस्टेस बनना चाहती थी, लेकिन एयर होस्टेस के इंस्टीट्यूट की फीस 2 लाख रुपए थी, जो उनकी मां अफोर्ड नहीं कर सकती थी। नीतू अपना यह सपना हमेशा के लिए भूल गई। साथ ही नीतू को एक्टिंग का भी शौक था और मॉडलिंग के जरिए उन्होंने अपने प्रोफेशनल करियर की शुरुआत करी। नीतू ने शुरुआत में कई ब्रांड्स के लिए फोटो शूट किया। एक शूट के लिए उन्हें उस समय सिर्फ 200 रुपए मिला करते थे।
लेकिन दिन भर में कई शूट होने के कारण नीतू ठीक ठाक कमाई कर लेती थी। इसके बाद नीतू ने TikTok पर अपनी वीडियोस अपलोड करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते उन्हें पॉपुलैरिटी मिलने लगी। उनकी वीडियोस लोगों को काफी पसंद आई, लेकिन भारत सरकार ने TikTok पर बैन लगा दिया, जिससे उन्हें एक गहरा सदमा लगा। लेकिन अब तक नीतू लोगों के दिलों में अपनी जगह बना चुकी थी और उन्होंने YouTube और Instagram पर भी वीडियोस अपलोड करना शुरू कर दिया। इसके साथ ही नीतू ने एक्टिंग में भी शुरुआत की और फेमस यूट्यूबर अमित भड़ाना के साथ कई वीडियो में काम किया। इससे नीतू की फैन फॉलोइंग और ज्यादा बढ़ गई। नीतू के आज सोशल मीडिया पर अच्छे खासे फॉलोअर्स हैं। Instagram पर उनके 4.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं, तो वहीं नीतू के YouTube चैनल पर इक्कीस मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर है। वीडियो की शूटिंग के दौरान ही नीतू की मुलाकात लखन अर्जुन रावत से हुई। उसके बाद दोनों ने साथ में वीडियोस बनाना शुरू कर दिया और दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने लगी। पहले दोनों अच्छे दोस्त बन गए और कब दोस्ती प्यार में बदल गई नीतू और लखन को खुद पता नहीं चला। कुछ समय तक एक दूसरे को डेट करने के बाद 28 फरवरी 2023 को नीतू और लखन ने शादी की और हमेशा के लिए एक दूसरे का हाथ थाम लिया। दोनों की शादी ने भी खूब सुर्खियां बटोरी थी, लेकिन शादी के बाद उनके घर में कलेश होना शुरू हो गया। असल में नीतू की सास यानी लखन की मां भामू हर वक्त अपनी बहू को नीचा दिखाने की कोशिश करती थी। वह नीतू को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। ऐसा कहा जाता है कि वो नीतू की कामयाबी से जलती थी और वहीं दूसरी ओर अपनी छोटी बहू सैंडी को खूब प्यार किया करती थी। रोजाना कलेश के चक्कर में नीतू और लखन अपनी फैमिली से सेपरेट होकर रहने लगे हैं। वो दोनों दिल्ली में रहते हैं और उनका एक आलीशान घर है। नीतू के पास लग्जरी कार्स का अच्छा खासा कलेक्शन है। रेंज रोवर, मर्सिडीज से लेकर फॉर्च्यूनर तक कई शानदार गाड़ियां उनके पास है। नीतू अपने YouTube चैनल और ब्लॉग से अच्छी खासी कमाई कर लेती है। हर महीने वो करीब 20 लाख रुपए की कमाई करती है। इसके अलावा ब्रांड प्रमोशन और स्पॉन्सरशिप से भी उनकी अच्छी खासी इनकम हो जाती है। आज के समय में नीतू बिष्ट की नेटवर्थ 20 करोड़ के आसपास है। उन्हें फिल्म देखना और घूमना काफी पसंद है। नीतू के बारे में एक और बात आपको बता दें कि उन्हें टैटू बनवाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो दोस्तों, ये थी नीतू बिष्ट के बारे में पूरी जानकारी। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। आपको क्या लगता है, क्या नीतू और उनकी सास महमू का झगड़ा सुलझ पाएगा? इस बारे में अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो और ढेर सारी रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।